हेलो एवरिवन वेलकम टू दि न्यू वीडियो आज की इस वीडियो में जो हम टॉपिक डिसकस करेंगे और टॉपिक होगा हमारा कि जो हमारी कैपिटल एसेट हैं उन कैपिटल एसेट की हम कोस्ट ओफ एक्विजिशन कैसे गैल्गुलेट करते हैं तो आज यह इस टॉपिक को हम डिसकस करते हैं कि कोस्ट ओफ एक्विजिशन का मतलब यह होता है कि नौर्मली कोई भी एसेट जितने अमांट में उस एसेट को परचेश करता है मिन्स की उस asset को purchase करने के लिए SSC के दोरा जो भी amount payment की जाती है वो amount उस asset के लिए cost of acquisition कैलाती है अगर यदि उस SSC ने उस asset को purchase करते टाइम कोई brokerage की payment की है कोई registration charges की payment की है या कोई legal expenses की payment की है तो जब भी हम cost of acquisition calculate करेंगे किसी भी asset की तो ये सारे के सारे expenses cost of acquisition में जुड़ जाती है इसी के साथ अगर यदि SSC ने उस capital को purchase करने के लिए कोई amount borrow की है और उस amount के उपर कोई interest की payment की है तो जब हम cost of acquisition उस asset के लिए calculate करेंगे तो उस asset की cost of acquisition में जो भी interest की payment की जाती है वो interest की payment उसमें add हो जाएगी means की cost of acquisition में एक तो हमने purchase price जोड़ा है उसके बाद उसके regarding कोई भी expenses है वो हमने add की है अगर यदि उस asset को purchase करने के लिए आपने loan ले रखा है और उस loan के उपर interest की payment की है तो ये सारे के सारे amount जुड़ जाती है और वो amount cost of acquisition कहलाती है कई बारी क्या होता है कि कोई SSC है किसी asset को वो खुद purchase नहीं करता लेकिन फिर भी वो asset उसके पास tensor हो जाती है ये हम case हम पहले भी discuss कर चुकी है तो ऐसे conditions में क्या होगा कि जो previous owner है जितने रुपे में उस previous owner ने उस asset को purchase किया था जो उसकी cost होगी वो उसकी cost of acquisition मानी जाएगी तो ऐसे कौन-कौन सी conditions है जिसमें हम previous owner की conditions लेते हैं आये इन conditions को हम देखते हैं कि कोई भी अगर H.O.F. का division होता है H.O.F. के division के कारण उसके जो family members है उनको जो भी asset मिलती है तो ऐसे transfer को हम transfer नहीं मानते तो ऐसे condition में जो प्रीवियस owner की cost है वही cost of acquisition मानी जाएगी अगर यदि किसी व्यक्ति को किसी gift में या will के under में कोई asset मिलती है तो ऐसी condition में भी जो previous owner है उसकी cost ली जाएगी कोई succession के या inheritance या devolution के accordingly अगर यदि कोई asset मिलती है तो ऐसे condition में भी वो जो asset है उसकी value जो previous owner की cost होगी वही consider की जाएगी अगर यदि कोई liquidate हो जाते है company तो ऐसी condition में अगर यदि asset का distribution हो जाता है तो ऐसी condition में भी जितने rate में उस company ने उस asset को buying किया था तो वही उसकी cost of acquisition मानी जाएगी और किसी irrevocable trust के under में अगर यदि किसी asset का transfer किया जाता है तो ऐसी condition में भी जो previous owner है उसने जिस rate में उस asset को buying की थी वही उसकी cost of acquisition कैलाएगी आईए अब हम one by one discuss करते हैं कि cost of acquisition of asset different different conditions में हम कैसे calculate करते हैं तो सबसे पहले हम shares के लिए cost of acquisition देखते हैं कोई भी shares है या security है अगर किसी भी asset ने कोई share या security अगर एक अप्रेल 2001 से पहले अगर acquire की हैं तो ऐसी condition में हम क्या देखते हैं कि cost of acquisition, actual cost of acquisition लेते हैं और उसके बाद हम fair value of market लेते हैं 1st April 2001 को इन दोनों में से जो भी उस asset के लिए beneficial होगी वो cost of acquisition वो consider कर लेगा मानलीजी किसी भी asset ने एक जो shares purchase कर रखे हैं वो 100 रुपी में buying किये थे मानलीजी इसने 1995 रुपी में 100 रुपी में कोई share buying किये थे और 1st April 2001 को उसकी value 110 है तो जो SSC है अपनी cost of acquisition के लिए 110 की जो है value वो choose कर लेगा अगर इस दिन मानलीजी 90 रुपी है उस stock की value तो उस condition में वो 100 choose कर लेगा जो भी SSC के लिए beneficial होगा क्योंकि हमने last discuss किया था जब देखा था कि जो हमारा indexing था वो 2012 से start था तो ऐसी condition में हम 2012 को base year मानते हैं और उसके accordingly हम cost का comparison करते हैं तो जो भी cost higher होती है वही SSC के लिए benefit होगी क्योंकि जितनी cost of acquisition जादा होगी उसी condition में उसकी tax liability उस asset के उपर कम बनेगी तो ऐसी condition में हम देखेंगे कि cost of acquisition जो उसने किया है उसने किस rate में किया है और जो 1 April 2001 को share की value है वो क्या है इन दोनों में से जो भी higher होगा normally वो value SSC choose करता है लेकिन अगर इदी कोई भी share 31st March 2001 के बाद अगर इदी उसने buying किये है तो ऐसी condition में जो actual cost paid by the SSC होगी वही उसके लिए cost of acquisition कहलाएगी means 2001 के बाद 1 April actual amount payment करेगा वही उसकी cost of acquisition मानी जाएगी इसके बाद हम cost of bonus shares discuss करते हैं अगर इदी cost of bonus shares अगर इदी किसी भी व्यक्ति को 1 April 2001 के बाद अगर इदी मिलते हैं 2001 से पहले अगर इदी किसी व्यक्ति को bonus share मिलते हैं तो ऐसी condition में उन shares की value जो 1 April 2001 को होगी वही उस asset की value मानी जाएगी क्योंकि bonus share आपको पता है कि उसके लिए हम कोई amount payment नहीं करतें तो ऐसी condition में एक तो amount आजेगी निल 0 आजेगी और एक amount माली जी 2001 में जो value आती है उस bonus shares की ऐसी condition में माली जी 100 रूपी है तो 0 में और 100 में हम compare करेंगे तो हमेशा यह वाली amount आपको ज़्यादा ही मिलेगी तो ऐसी condition में हम यहाँ पर यह भी लिख सकते हैं कि जो भी bonus shares की value होगी cost of acquisition अगरी 2001 से पहले मिले हैं तो जो भी rate उस shares का 2001 को होगा 1 April 2001 को वही उसकी cost of bonus shares मानी जाएगी लेकिन अगरी bonus shares किसी व्यक्ति को 1 April 2001 के बाद मिलते हैं तो ऐसी condition में उनकी cost of acquisition हम डिल मानेगे क्योंकि bonus shares payment receive करने के लिए किसी भी SSE की कोई भी expenses नहीं होता कोई भी amount payment नहीं करता तो ऐसी condition में जो cost of acquisition होगी वो डिल मानी जाएगी इसके बाद किसी भी व्यक्ति को अगर bonus shares मिलते हैं और उनको वो sale करता है तो सारा का सारा जो उसका gain होगा वो capital gain माना जाएगा वो taxable हो जाएगा इसके बाद self generated asset के regarding हम जो cost of acquisition देखते हैं वो क्या होती है self generated asset like जैसे goodwill है, tenancy right है, root permit, trade marks, copyrights तो अगर यदि आप ऐसे rights किसी व्यक्ति से purchase करते हैं तो इसके लिए जो cost of acquisition होगी जितने रुपे में आपने उन rights को purchase किया है वही उसके लिए cost of acquisition मानी जाएगी लेकिन अगर यदि वो self generated capital asset है तो ऐसी condition में जो cost of acquisition मानी जाएगी वो निल मानी जाएगी क्योंकि इस asset को generate करने के लिए उस व्यक्ति ने किसी को कोई भी payment नहीं किया तो ऐसी condition में जो cost of acquisition of self generated asset है वो निल मानी जाएगी अब आता है कि right shares अगर यदि आपने purchase किये हैं उसके लिए cost of acquisition हम कैसे calculate करते है तो इसमें हम तीन अलग-लग point discuss करते है तो सबसे पहला point आता है कि अगर यदि ऐससी उन shares को खुद से subscribe करता है तो ऐसी condition में जितनी amount वो company को payment करेगा वो amount उसके लिए cost of acquisition होगी right shares means कि relatively हमारे को lesser price पे जो भी company का जो market में price होता है उससे कम rate भी मिलते है तो मालेजिए कि एक company ने right shares उसको 100 रुपे में दिये है और उसको 500 share right shares मिले है तो उसने company को कितनी amount payment की 50,000 रुपे तो अगर cost of acquisition of right shares हम इस condition में calculate करेंगे तो उस SST के लिए वो 50,000 calculate होकर आएगी second conditions क्या आती है कि right में एक option भी होता है आप अपने right को किसी दूसरे व्यक्ति को भी transfer कर सकते है तो अगर यदि किसी व्यक्ति को आपने right transfer कर दिया है और उस व्यक्ति ने उस condition में आपको कुछ benefit दिया है मालेजिए आपने Mr. A था उसने कोई अपना right B को transfer कर दिया और B ने उस right cabbage में उसको 10,000 रुपीज दे दिये तो यह जो 10,000 के 10,000 रुपीज है यह capital gain माले जाएंगे और यह short term capital gain होगा क्योंकि right के लिए आपको कोई payment नहीं देना पड़ता जब तक आप उस shares को purchase नहीं करते हो आप किसी को कोई भी amount payment नहीं करते हो यहाँ पर सिरफ आप अपना एक right transfer कर रहे हो उस right transfer करने के कारण आपको benefit मिला है नै कि आपने कोई payment की है उसके लिए तो इस कारण से क्या होगा कि जो भी capital gain आएगा वो आपका short term capital gain आएगा क्योंकि यह जो transactions होती है बहुत short period में होती है मलब वी दिन आपको यह month का आपको maximum tenure मिलता है तो इस कारण से यह जो gain आ जाता है इसको हम short term capital gain हमेशा consider करेंगे यह long term capital gain नहीं होगा जो third condition आती है कि अगरे दिए आपने किसी व्यक्ति से right के लिए purchase किया जैसे हमने second condition में देखा था कि आपने किसी को transfer किया था इसी तरिके से आप किसी दूसरे व्यक्ति से भी right का option purchase कर सकते हैं तो ऐसी condition में जो cost of acquisition होगी वो क्या होगी कि amount paid to the company for the shares plus amount paid to purchase of right means कि अगरे दिमान लेजिए आप यहाँ पर भी व्यक्ति होते जो हमने ये condition discuss की है इसमें अगर भी होते तो ऐसी condition में आप 50,000 रूपीज तो company को payment करते अगर यह अपने 500 shares buying किये है right के लिए तो आपने 50,000 रूपी payment करने था company को तो 50,000 तो company को payment किये वो plus आपने 10,000 रूपीज जिट क्लियर आगे हम देखते हैं कि कोई भी asset अगर यह आप purchase करते हैं पहले हमने discuss किया था कि shares purchase करते हैं same वही condition रहेगी इसमें भी अगर यह आपने कोई asset purchase की है 1st April 2001 से पहले तो ऐसी condition में हम देखेंगे कि जो cost of acquisition है actual cost of acquisition है वो क्या है और fair market value 1st April 2001 को क्या है normally whichever is higher जो इन दोनों में ज़्यादा होगी वही उसकी cost of acquisition कहलाएगी लेकिन अगर यह दी capital asset आपने 1st April 2001 के बाद अगर purchase की है तो ऐसी condition में जो actual amount payment की जाती है वही उस asset के लिए cost of acquisition कहलाती है जैसे हमने shares में किया था amount मालेज़े आपने 1990 में कोई asset purchase की है 10 lakh rupees की 2001 में उसकी value अगर 15 lakh है तो आप 15 lakh चूज कर लोगे अगर यह दी 8 lakh है तो ऐसी condition में आप 10 lakh चूज कर लोगे whichever is beneficial for the SSC तो जिसकी भी value ज़्यादा होगी वही SSC के लिए beneficial होगी तो ऐसी condition में आप जो higher value होगी वो choose करते है लेकिन 1st April 2001 के बाद actually जो amount payment की जाती है वही उस asset की cost of acquisition होती है इसी तरीके से अगर दी previous owner की condition भी आती है तो same वही point हमने discuss करना है कि previous owner की case में भी यह होगा कि अगर 1st April 2001 से पहले अगर दी आप asset purchase करते हैं लेकिन वो depreciable asset नहीं होनी चाहिए आप यह ध्यानक ना क्योंकि हमने यह पहले भी discuss कर चुगे है कि जो depreciable asset से उसके उपर हम long term capital gain calculate नहीं करते हैं तो ऐसी condition में जो return down value होती है वही उस asset की value होती है तो depreciable asset नहीं होनी चाहिए other than depreciated asset होगी तो अगर यही 2001 से पहले अगर purchase की गई है तो actual cost of acquisition और fair market value of asset on 1st April 2001 whichever is higher जो भी ज़्यादा होगी वही normally choose की जाती है लेकिन अगर यही 1st April 2001 के बाद अगर asset purchase की जाती है तो जो actual amount payment की जाती है उस owner के द्वारा जो previous owner है वही उसकी cost of acquisition कहलाएगी इसके बाद जो next हम discuss करते है cost of improvement cost of improvement का मतलब कोई आपने asset purchase कर रखी है और उसके उपर आपने कुछ improvement की है तो कोई भी goodwill वगेरा है इसके regarding हम improvement नहीं लेते है लेकिन जैसे building वगेरा है building की condition में यह improvement वाला normal यह condition आती है तो अगर इसके कोई भी improvement किया जाता है और ऐसा improvement 1st April 2001 से पहले है तो हम इसको consider नहीं करेंगी उसकी value 0 मानी जाएगी क्योंकि हम 1st April 2001 को जो भी value लेते हैं उस asset की उसमें सारी चीज़ हम include कर लेते हैं तो इसलिए हम इसमें improvement अगर इदी 2001 से पहले करते हैं तो हम consider नहीं करते हैं लेकिन अगर इदी आपने कोई भी alteration या addition किया है या improvement किया है किसी भी asset में 1st April 2001 के बाद तो ऐसा improvement consider किया जाता है और यह deductible expenses होते हैं जब आप capital gain की calculations करते हैं तो ऐसे जो भी improvement है cost of improvement है तो हम उसको deduct कर देते हैं इसके बाद आप यह बात हमेशा ध्यान रखेंगे कि जो भी depreciated asset है उनको हम कभी भी indexing नहीं करेंगे इसी के साथ अगर इदी bonds and debentures है उनको भी हम indexing नहीं करेंगे और जो short term capital assets होती है उनको भी हम indexing नहीं करेंगे short term capital asset means कि कोई भी आपकी fixed asset है other than जो आपके financial assets आती उसमें 36 months और जो भी shares आते हैं ऐसी condition में 12 months तो इनको हम कभी भी indexing नहीं करेंगे इसके बाद हम एक special case भी discuss करते हैं normally कई बार ही यह पूछा जाता है कि कोई capital asset होती है उस capital asset को हम stock में convert कर देते हैं तो ऐसी conditions में हम किस तरह से calculations करते हैं इसमें आप ध्यान रखेंगे कि जिस तारिक को आप उसको stock में convert करते हैं वहां तक का जो gain आएगा उसको तो हम capital gain consider करते हैं capital gain is equal to fair market value of date of conversion into stock minus में index cost of acquisition में इसकी मान लिजीए किसी व्यक्ती ने July 2017 में कोई asset थी उसको stock में convert कर दिया और उसने 2005 में purchase किया था उस asset को माली जे 10 lakh में purchase किया था और July 2016 में उसको stock में convert कर दिया और उस दिन जो उस asset की जो fair market value थी वो 45 lakh थी स्पोज हम ऐसे example ले रहे हैं तो अगर इदि हम इसका indexing करेंगे 2005 का 2017 तक आप इसको chart में देख लेना वैसे में इसको normally वैसे ही बता रहा हूँ आपको स्पोज कि यह माल लिजीए 20 lakh आ जाता है तो जो balance बच जाता है 25 lakh तो वो आपका long term capital gain हो जाएगा और उसी asset को माल लिजीए आपने अगस्त में sell कर दिया 60 lakh में तो जो 60 lakh में आपने sell किया है तो जिस दिन conversion किया था उस दिन उस asset की value 45 lakh थी तो 60 lakh में से आप 45 lakh रुपे deduct कर देंगे तो जो 15 lakh रुपे जो बचेगा वो आपके लिए business income हो जाएगा जिस date तक आप उसको stock में convert करते हैं उस date तक तो जो value आएगी जो भी difference आएगा वो आपका capital gain कहलाएगा और उसके बाद जब आप उस asset को sale करते हैं तो जो उनका difference आएगा वो आपका business income कहलाएगी business income equals sale minus में fair market value तो ये जो था हमारा ये आज का पूरा topic था आपको वीडियो कैसे लगें आप वीडियो को like share कीजिए और चैनल को subscribe करिए Thank you